हलो मैं लब्ले फेंज कैसे हो आप सब आप सब आप सब अच्छे हो तो आज मैं आप लोगों के साथ सेयर करने वाली हूँ अपने टॉप फाइब फेवरिट आई सैडो पैलेट तो चलिए ज़ादा बाते नहीं करते हैं और अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो मैं स्टार्ट करूंगी लो टू हाई प्राइस निए तो सबसे पहला पैलेट जो मैं आप लोगों के साथ सेयर करूंगी वो होगा ये हिलैरी रोडा का आई सैडो पैलेट ये 16 और इसमें जो मैंने लिया है सेड वो है 02 इसमें आपको shade variance मिल जाएंगे तो आप अपने according shade choose कर सकते हैं और इसके price के बारे में बात करें तो इसका price है 229 रुपीज बट आपको ये हमेशा ही discounted price पे मिल जाएगा ये आपको under 200 मिल जाएगा 160 से 190 के बीच रहता है इसका price और easily आपको हर साइट में मिल जाएगा तो मैं आज सारे जितने भी आपको eyeshadow palette आज दिखाऊंगी उन सब के purchase link जो है description box में होंगे तो in case अगर आप interested होंगे किसी भी palette में और अपने लिए लेना चाहते होंगे तो आप check out कर सकते हैं तो इसकी net quantity जो है वो 20.8 gram की है एक cardboard की packaging में आता है ये और काफी अच्छा palette है आपको इसमें total 16 color eyeshadow मिल जाएंगे और ये dupe है NYX Ultimate eyeshadow palette का मैं आप लोगों को इसे open करके दिखाती हो ये कुछ इस तरीके से दिखता है और back side पे इसके ingredients में बहुत ही light weight है बहुत ही easily blend हो जाता है सारे ही color बहुत ही ज़्यादा highly pigmented है except मैं बोलूँगी कि इसमें आप देख सकते इसके color को except ये yellow color जो है आपको again and again लेना पड़ता है बाकी सारे color बहुत ज़्यादा pigmented है और काफी अच्छा palette है ये beginner friendly palette pigmentation की बात करें quality की बात करें तो superb है means super amazing palette है combination है matte और simri दोनों का combination है ये palette आप लोगों को इसके कुछ swatches दिखा देती हूँ आप देख सकते हो पास से इसके सारे colors को means मैंने सारे के swatches तो नहीं किये मुझे जो अच्छा लगा उसके swatches मैंने कुछ के swatches किये हैं तो आप देख सकते हो सारे ही color बहुत ही ज़्यादा pigmented है मैं आप लोगों को यलो भी दिखा देती हूँ यलो सायद नहीं दिखे बहुत ही इन सबके comparison में थोड़ा कम pigmented है आपको बार बार इसे लेना होगा build up करना होगा आप देख सकते हो यलो कलर को बहुत ही अच्छा palette है तो मैं बोलूँगी कि अगर आप beginner हो और अपने लिए कोई palette ढूंड रहे हो ना और अच्छे price में ढूंड रहे हो बहुत जादा expensive नहीं और pigmentation भी बहुत ही अच्छा हो color combination सारे बहुत ही अच्छे हो तो आप इस palette के साथ जा सकते हो यह बहुत ही प्यारा palette है और बहुत ही अच्छा palette है next palette जो में आप लोगों के साथ share करूंगी वह होगा यह wet and wild का rose in the air eyeshadow palette और इसके price के बारे में बात करें तो इसका price है 499 रूपीज बट आपको यह bit discount 300 से 350 के बीच में मिल जाएगा इसकी net quantity है 10 gram का और इसमें भी आपको shade variance मिल जाएंगे तो आप अपने according shade चूज कर सकते हो यह 10 color eye shadow palette है इसमें आपको total 10 color मिल जाएंगे आप देख सकते हो color काफी जादा अच्छे है मैंने इसे काफी use किया है और इस पी मैंने एक separate review video भी आप लोगों के साथ share किया अब तक आपनों इससे नहीं देखा है तो मैं उसका link जो है reception box में डाल दोंगी check out कर लीजेगा तो इसमें आपको दो transition shade मिलते हैं बाकी 8 color आपक different different look create कर सकते हो आप इस palette से basic eye makeup look से लेके glam eye makeup look create कर सकते हो means versatile palette है ये खोटू सा है compact size है इसका तो आप इसे अराम से carry कर सकते हो travel कर सकते हो इसको लेके तो देख सकते हो पास से इसके सारे colors को और मुझे बोलना नहीं पड़ेगा कि ये wet and wild का one of the most popular eye shadow palette है तो चलिए मैं आप लो shade है ये भी दूसरा जो है ये भी transition shade है तो इसके सारे ही color बहुत ही अच्छे है बट except मुझे थोड़ा सा ये pink shade जो है थोड़ा सा चौकी लगता है बाखी सारे color बहुत ही अच्छे है बहुत ही pigmented है तो ये भी palette काफी अच्छा है palette जो मैं आप लोगों के साथ सेर करूंगी वो होगा ये sugar का blend the rule eye shadow palette और इसमें मेरा shade है 01 flawless तो इसमें भी आपको shade variance मिल जाएंगे अपने recording आप shade चूच कर सकते हैं तो 1199 knit quantity है इसकी 10.4 gram की और ये एक cardboard की packaging में आता है आप देख सकते हैं और सबसे अच्छी बात है कि ये cruelty free product है तो मैं आप लोगों कोई से open करके दिखा आती हूं ये इस तरीके से open होता है और आपको एक plastic मिलता है जिस पर की सारी name mention किये हुए है और काफी warm shade है ये तो आप अपने choice के according इसमें आपको variance मिल जाएंगे आपने choice के according कोई सावी shade चूच कर सकते हैं आपको यहां पर duo brush भी मिल रहा है full size mirror मिल जाता है इस product में आपको ज़्यादा पसंद आता है इसमें आपको total 8 shade मिल जाएंगे आप देख सकते हैं पास से इसके सारे colors को कि पिग्मेंटेड है ये eyeshadow palette fallout भी नहीं होता है तो मुझे ये palette अपने लिए बहुत ही अच्छा लगता है बहुत ही beautiful है ये palette तो मैं आप लोगों के साथ share करूँगी वह होगा ये makeup revolution का Tami X revolution tropical eyeshadow carnival palette ये एक बहुत ही beautiful सा palette है बहुत ही ज्यादा beautiful है और ये cardboard की packaging में आता है आप देख सकते हो इसका price है 1950 रूपीज बट आपको ये मुझे ये dividend discount 1240 ऐसे इस तरह से मिला था और ये भी आपको easily हर साइड पे मिल जाएगा इसकी net quantity है 18 ग्राम की तो ये एक बहुत ही जादा versatile palette है मैं आप लोगों को इसे open करके दिखाती हूं सकते हो यहाँ पर एक plastic है और इसके सारे colors को और यहाँ पर आपको full size mirror मिल जाता है जो बहुत बहुत ही अच्छी बात होती है eye shadow palette हो या कोई भी makeup product हो मुझे personally ये चीज बहुत ही अच्छा लगता है क्यों सकते हैं इसमें total आपको 18 shade मिल जाएंगे black matte shade मिल जाता है तो smokey look करने के लिए भी बहुत ही अच्छा है और इसके सारे सिम्री shade जो है काफी ज्यादा pigmented है matte shade मिल ज्यादा pigmented है बट compare करें तो मुझे सिम्री shade इसके बहुत ही ज्यादा pigmented लगते है और वर पाटी हो function हो occasion हो तो आप इस palette को definitely try कर सकते हैं hand swatches आप लोगों को दिखाती हूं मिल ज्यादा pigmented है और अगर इस type के होना कि आपको color supply करना अच्छा लगता हो और अगर पैलेट आपको अगर पसंद आता है तो यह palette आपके लिए बहुत ही अच्छा palette होगा मुझे यह परूँगी वह होगा यह 63 color eyeshadow tray और मैंने इस इस पर भी एक separate review वीडियो आप लोगों के साथ share किया है अगर आप लोगों को news से भी नहीं देखा है तो मैं सारे के link जिस पर भी मैंने separately review किया है उन सब का link जो है मैं डाल दों कि आप check out कर लीजेगा यह भी आपको amazon पे या फिर instagram store पे अबलेबल है आप देख सकते हैं तो मैं आप लोगों को इसे open करके दिखाती हूँ यह कुछ इस तरीके से open होता है यह एक magnetic closer के साथ आता है मैं transition shade मिल जाते हैं काफी अच्छे इधर आपको smoky eye look create करने के लिए मिल जाता है बहुत ही different different color और इधर तो आप देखी सकते हो कितने variety variety के colors है red है pink है green है blue है purple है means कोई ऐसा color नहीं है जो ठूट गया है और आपको highly pigmented है यह eyeshadow palette जो है और इसमें भी आपको shade variants मिल जाएंगे beauty glaze इसके palette में तो मैंने अपने दिखा देती हो कुछ हैंट वर जाते हैं तो सारे colors बहुत ही अच्छे है color combination तो खैर पूछो ही नहीं कि कितना अच्छा है क्योंकि इसमें आपको matte भी है सिम्री भी है तो combination है यह palette जो है बहुत ही खुबसूरत दिखता है बहुत ही प्यारा वैसे तो hope आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो और आप लोगों के लिए helpful हो आप लोगों को पसंद आए तो अगर अच्छी लगती है मेरी वीडियो और आप लोगों को देखना पसंद आता है और आप लोगों को लगता है कि वीडियो मेरा helpful होता है आप लोग मिल जाएगा और आप लोगों से मेरी कोई वीडियो जो है वो मिस्स नहीं होगी सो मैं आप से अब मिलूंगी अपने नेक्स वीडियो में तिल दिन बाबाई टेक्या गाइस